नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। देखिए, आज सुबह सुबह जो है पटना में marwari wasa जो सबसे ज्यादा चर्चित होटल है उसमें आग लगने की खबर आई है। Patna Junction के सामने कुछ समय पहले पाल होटल में भीषण आग लगी थी। अब पाल होटल से लगभग 700 मीटर दूर फ्रेजर रोड पर बिहार के सबसे चर्चित और प्रतिष्ठित मारवाड़ी आवास होटल यानी marwari wasa में आग से अफरा तफरी मच गई है। सुबह आठ बजे अग्निशमन दस्ता वहां पहुंचा। आग पर काबू पाने का प्रयास भी चल रहा है। मामला पटना के कोतवाली थाना क्षेत्र स्थित मारवाड़ी आवास गृह के बिल्डिंग में आगलगी की घटना हुई है। आग लगने की सूचना मिलते ही आधा दर्जन दमकल विभाग की गाड़ियां भी मौके पर पहुंच गईं और आग बुझाने के प्रयास में जुट गई। धुएं का गुब्बार देख आग लगने का पता चल सका, जिसके बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल बन गया। फिलहाल आग पर काबू पाने में दमकल कर्मी लगे हुए हैं। फिलहाल आग लगने के कारणों का भी अभी तक पता नहीं चल पाया है। धुएं के गुब्बार से दमकल कर्मियों को आग बुझाने में काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। वहीं इस अगलगी में लाखों का नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है। आग बिल्डिंग के पिछले हिस्से में लगी है। जिला अग्निशमन पदाधिकारी मनोज कुमार नाथ ने बताया है कि पौने आठ बजे के आसपास marwari wasa में आग लगने की सूचना मिली। सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम को भेजा गया। छह दमकल समेत करीब तीस से अधिक अग्निशमन कर्मियों को आग पर काबू पाने में लगाया गया। करीब तीस मिनट कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया था। आग के नुकसान का आकलन किया जा रहा है। होटल मालिक से जानकारी भी ली जा रही है। वहीं आसपास के लोगों ने बताया है कि marwari wasa के बैंक्वेट हॉल में आग लगी थी। सुबह शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी थी। जब तक फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची तब तक आधे से ज्यादा सामान जलकर राख हो गया। लोगों का कहना है कि लाखों रुपए के संपत्ति के नुकसान की आशंका है। फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पा लिया है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।